ये लक्ष्मण यादव जी पर कार्रवाई नहीं हुई है, ये भारतीय जनता पार्टी का विरोध का परिणाम है कार्रवाई।
अच्छा। पढ़े लिखे लोग भारतीय जनता पार्टी को अच्छा नहीं लगते हैं क्या?
नहीं, पढ़े लिखे जो भारतीय जनता पार्टी के विरोध करेगा वो अच्छा नहीं लगेगा, वो किसी जाति का हो, जो भी जाति से लोग होगा और भारतीय जनता पार्टी पर बोलेगा, उनके व्यापारियों पर बोलेगा, उनके जो संरक्षण लोग हैं उन पर बोलेगा, उन पर कार्रवाई होगी।
अब लक्ष्मण यादव को चुनाव लड़ना चाहिए?
हम पूरे पार्टी से आग्रह करते हैं कि लक्ष्मण यादव जी के मुद्दा पर लड़ाई लड़नी चाहिए।
अगर लक्ष्मण यादव चुनाव लड़ते हैं तो आप प्रचार करने जाएंगे?
एकदम निश्चित निश्चित जाएंगे, एक उत्तर प्रदेश जाएंगे।
उत्तर प्रदेश जाएंगे? आप अंबेडकरवादी हैं?
पूरा अंबेडकर जी को मानते हैं और देश के लोग मानते हैं। अंबेडकर जी के ही संविधान पर ये देश चलता है, देश बीजेपी और आरएसएस पर नहीं चलता है, यहाँ देश संविधान पर जी चलता है।
दिल्ली यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर लक्ष्मण यादव की बर्खास्तगी के बाद सिर्फ बहुजन ही नहीं, जो सामाजिक न्याय में विश्वास रखते हैं, वैसे अगड़ी जात के लोग भी इसका विरोध कर रहे हैं। देश भर में आंदोलन हो रहा है। मनोज सिंह है, राष्ट्रीय जनता दल के महासचिव हैं, प्रदेश महासचिव। क्या कहेंगे सर, आप तो राजपूत जाति से आते हैं, लक्ष्मण यादव को निकाल दिया गया है कॉलेज से, बर्खास्त कर दिया, टर्मिनेटर, टर्मिनेशन लेटर जारी कर दिया गया।
देखिए, एक बात आपको बता देते हैं वेद जी, एक शब्द का प्रयोग किए कि हम राजपूत जाति से हैं।
हम्म।
राजपूत जाति से बीपी सिंह थे, राजपूत जाति से हमारे नेता जिनको मान के हम लोग राजनीति में आए थे, चंद्रशेखर जी थे।
हम्म। हम्म।
हम लोग कार्यक्रम भी पटना बराबर कराते हैं, उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बहुत बार आए हैं, लालू जी उद्घाटन किए हैं चंद्रशेखर जी के पुण्यतिथि जयंती।
हम्म।
बात जाति के नहीं है, बात विचारों की है।
हम्म। हम्म।
ये जो अभी सरकार देश में चल रही है, बता देते हैं आपको, ये गरीब कमजोर किसान मजदूर की मारने की प्रयास है।
हम्म।
और बात रही लक्ष्मण यादव जी के, एक लक्ष्मण यादव जी नहीं है, एक लक्ष्मण यादव जी तो आप उदाहरण दे रहे हैं, हजारों ऐसे लक्ष्मण यादव जी हैं, हजारों सिंह जी हैं, हजारों बाबू साहेब में भी बहुत गरीब कमजोर लोग हैं जो बीपी सिंह के विचारों को मानते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसानों, जो भी किसान है इस देश में, इस राज्य में, वो बीपी सिंह के विचारों को मानता है। ये तो व्यापारी वर्ग है, भारतीय जनता पार्टी आपको बता देते हैं, ये लक्ष्मण यादव जी पर कार्रवाई नहीं हुई है, ये भारतीय जनता पार्टी का विरोध का परिणाम है कार्रवाई।
हम्म। अच्छा।
जो भी जाति से लोग होगा और भारतीय जनता पार्टी के पर बोलेगा, उनके व्यापारियों पर बोलेगा, उनके जो संरक्षण लोग हैं उन पर बोलेगा, उन पर कार्रवाई होगी।
और बात रही
हम लक्ष्मण यादव पर ही रहेंगे।
लक्ष्मण यादव, लक्ष्मण यादव, हाँ लक्ष्मण यादव जी का हम देखते हैं।
लक्ष्मण यादव को कभी देखें आप? हम्म।
एगो उनका अभी हम बोल रहे थे आपसे कि गधा मोड़ी चार गो पंडित जी बोले कि भाई दोष आ संतोष के दोषे नहीं, कहानी उनका हम देखते हैं, बहुत हमको अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, उनका विचार हम सुनते हैं।
हम्म। हम्म। लक्ष्मण यादव जी का भाषण अच्छा लगता है।
इसलिए कोई भी पढ़ा लिखा नौजवान है, अगर बीपी सिंह जी के विचारों का, कर्पूरी ठाकुर जी के विचारों का, लोहिया जी के विचारों के हम लोग आदरणीय नेता लालू जी, तेजस्वी जी के नेता मानते हैं, इसलिए मानते हैं कि गांव गरीब किसान मजदूर का कोई पार्टी इस देश और राज्य में बात बतियाने वाला है, वो है लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव।
अच्छा, तो अब लक्ष्मण यादव को चुनाव लड़ना चाहिए? आपकी राय हम जानना चाहते हैं।
हम पूरे पार्टी से आग्रह करते हैं कि लक्ष्मण यादव जी के मुद्दा पर लड़ाई लड़नी चाहिए और लक्ष्मण यादव जी को न्याय मिलना चाहिए।
उनको चुनाव लड़ना चाहिए, लोकसभा तो अब नज़दीक है।
ये उनकी निजी मामला है, इस पर इ, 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 इस बात पर हम हम राय नहीं दे सकते।
न, आपकी राय, उनका तो हम जानते हैं।
उनको चुनाव लड़ना
अच्छा, वो चुनाव लड़े तो अगर लक्ष्मण यादव चुनाव लड़ते हैं तो आप प्रचार करने जाएंगे?
एकदम निश्चित निश्चित जाएंगे, ये उत्तर प्रदेश जाएंगे।
उत्तर प्रदेश जाएंगे?
उनको विचारों को हम देखते हैं और सुनते भी हैं, पढ़े लिखे इंसान हैं।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के विरोध करने का उनको ये सजा मिला है।
माने पढ़े लिखे लोग भारतीय जनता पार्टी को अच्छा नहीं लगते हैं क्या?
नहीं, पढ़े लिखे जो भारतीय जनता पार्टी के विरोध करेगा वो अच्छा नहीं लगेगा, वो किसी जाति का हो।
ए, एगो वायरल हो रहा है ना वीडियो, प्लेन बी ए, एगो लड़का देखे हैं उसमें बोल, हाँ।
<laughs> ना देखे नहीं है, लेकिन कोई बोल रहा था, आपके अभी बैठे थे तो कोई बोल रहा था
हाँ, वो लड़का बोल रहा है, उससे पूछा गया कि, कि कितना पढ़ाई लिखाई की हो, तो बोला बीए की है।
जी
तो कौन कौन सा बीए, कौन विषय में? तो बोलता है प्लेन बीए। तो अब उसमें चल रहा है मसाला बीए, रोस्ट बीए, टोस्ट बीए।
आज जो तेजस्वी जी पर भी कार्रवाई होती है, लालू जी पर भी कार्रवाई होती है, क्यों कार्रवाई होती है?
हाँ हाँ हम्म,
जब रोजगार की बात करते हैं तेजस्वी जी, कब नोटिस निकलता है? ईडी कब नोटिस निकालता है? जब यहाँ बेरोजगारी पर बात करेंगे तब उधर नोटि नौकरी की बात करेंगे, बेरोजगारी पर बात करेंगे, किसान पर बात करेंगे तो नोटिस आ जाएगा।
नौकरी देंगे। आप अंबेडकरवादी हैं?
पूरा अंबेडकर जी को मानते हैं और देश के लोग मानते हैं। अंबेडकर जी के ही संविधान पर ये देश चलता है, देश बीजेपी और आरएसएस पर नहीं चलता है।
हम्म
यहाँ देश संविधान पर जी चलता है। और जो भी पढ़े लिखे और जो भी किसान है, गांव में चलिए वेद जी, हम लोग दिन भर गांव में रहते हैं।
हम्म हम्म
महीना में मैं बीस दिन गांव में रहता हूँ और खा के दस बजे निकल जाता हूँ गरीब किसान मजदूर के पास, और रोज मैं बैठता हूँ कम से कम पच्चीस से तीस गांव।
हम्म हम्म हम्म
सब लोग अंबेडकर जी को मानते हैं, सब लोग मानते हैं।
अच्छा, कितना मानते हैं, कितना दुखद है सिंह जी कि जिस साल किसी युवा की शादी हो उसी साल उसके पेट पे लात मार दिया जाए। लक्ष्मण यादव जी की बात करें।
लक्ष्मण जी की घटना हम आपसे कह दिए, फिर दोहरा रहे हैं कि बहुत दुखद है, निंदनीय है, और इसका मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं निंदा करता हूं। और पढ़े लिखे हर जाति के नौजवानों से जो भटके हुए नौजवान हैं, मैं अपील भी करता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि आप Facebook और टीवी चैनल जो गलत लोग न्यूज चला रहे हैं इस देश में, कॉरपोरेट के लोग हैं, जो व्यापारी वर्ग है, उससे आप किसान नौजवान के भारी नुकसान हो रहा है। आपकी आमदनी नहीं बढ़ रही है, आपकी आमदनी घट रही है, इसलिए
तो अभी सब मोदी मोदी कर रहा है सिंह जी।
वो नहीं कर रहा है, ऐसा नहीं है। देख लीजिए, चुनाव आने दीजिए 2024 में, 2024 में समाप्त हो जाएगी बीजेपी।
राजपूत आपका जितना जात का लोग है सब भाजपा तो नहीं चल जाएगा, राजद में जाएगा कि नीतीश में जाएगा?
हम्म, नहीं, ऐसा नहीं है। जो हाँ निश्चित निश्चित तौर पर अब सब राजपूत के हम नहीं कह, कोई हम ठेकेदार नहीं है राजपूत के, लेकिन हम राजपूत की हम ठेकेदार नहीं हैं।
कई परसेंट है आबादी आपकी? आपका तो अच्छा खासा कई परसेंट आपका?
हम देखिए, हम राजपूत के ठेकेदार नहीं हैं, जितना परसेंट है उस पर बहस नहीं है। बहस है कि जो लोग बीपी सिंह के धारा के मानने वाले लोग हैं, चंद्रशेखर जी के धा, धारा के मानने वाले लोग हैं, निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी के प्रतिकार करेंगे, हाँ विरोध में जाएंगे।
हाँ हम्म हम्म विरोध में जाएंगे।
और जाते हैं, जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में बीपी सिंह और चंद्रशेखर जी के मानने वाले लोग कभी जा ही नहीं सकते। जो किसान चाहते हैं किसी जाति के हों,
अच्छा, ईवीएम ठीक है कि खराब है?
ईवीएम पर हमारा कोई कमेंट नहीं है, ईवीएम को हम खराब नहीं मानते हैं। जनता के बीच जाइए और जनता के बीच रहिए, निश्चित आपका।
तो कैसे हार गए वहाँ? तो तीन तीन राज्य में कांग्रेस हार गई, अब ईवीएम ईवीएम हो।
हमारा निजी मानना है भेद जी कि ईवीएम कोई विषय नहीं है।
हाँ हम्म
जनता के बीच रहिएगा और गलत प्रत्याशी के चयन नहीं करिएगा।
हम्म हाँ, अखिलेश तखलेश नहीं करिएगा।
कस एक ही बार नेपाल से उठाइएगा, जापान भेज दीजिएगा, तो जनता नहीं मानती है, कोई दल हो।
हाँ, ये ये पॉइंट है।
हाँ, हम हम जैसा गांव में देखते हैं, रहते हैं, जो किसी जाति का व्यक्ति वो कर्ज करता, अगर गांव में रहेगा, किसान मजदूर नौजवान गरीब में रहेगा, निश्चित तौर पर चुनाव जीत कर आएगा।
हाँ
दुनिया की कोई ताकत उसको नहीं हरा सकती, कोई दुनिया की ताकत उसको चुनाव नहीं हरा सकती।
हाँ, चलिए, तो ये लक्ष्मण यादव की पॉपुलैरिटी है कि उनके बहुजन समाज के लोग तो विरोध कर रहे हैं इस घटना का कि उनको बर्खास्त कर दिया गया है जाकिर हुसैन कॉलेज से। राजपूत समाज के लोग भी जो विचारधारा वाले हैं, बहुजन विचारधारा को मानते हैं, सामाजिक न्याय को मानते हैं और समाजवादी हैं, वे लोग भी विरोध कर रहे हैं। तो मनोज सिंह जी से बात किए, राजद नेता हैं। पूरी बातचीत कैसी लगी आपको बताइए कमेंट बॉक्स में। Facebook पे देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किया कर लीजिए, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम जय भारत, जय भीम जय भारत बोलिए आप।
जय भीम, जय भारत।